हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है AD Jharkhand classes में। और आज का जो class है बहुत ही महत्वपूर्ण class है। ये J S S C C G L, J S S C C G L 2023 के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है अगर आपका लैंग्वेज पेपर नागपुरी है, ठीक है। तो आज हम लोग class करने वाले हैं विभिन्न नागपुरी कवियों के विभिन्न नामों से अन्य उपनाम से नामे जाते हैं। तो आज हम लोग देखेंगे कवियों के उपनाम, ठीक है। क्या चीज़ से जानेंगे? कवियों के उपनाम के बारे में आज हम लोग class करेंगे। एकदम details रूप में देखिएगा, अच्छे से देखिएगा, ठीक है। तो देखिए, शारदा प्रसाद शर्मा को क्या कहा जाता है, ठीक है। शारदा प्रसाद, शारदा प्रसाद शर्मा को क्या क्या कहा जाता है? तो इन्हें कवि रत्न की उपाधि भी प्राप्त हुई है, ठीक है। कवि रत्न की उपाधि प्राप्त हुई है। दूसरा, दूसरा इन्हें क्या कहा जाता है? तो दूसरा इन्हें क्या कहा जाता है? कालिदास। नागपुरी का कालिदास किसे कहते हैं? तो इन्हें भी कहते हैं। किनको कहते हैं? यानी कि ये शारदा प्रसाद शर्मा को ही कहते हैं हम लोग। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, आप स्क्रीनशॉट लेते जाएंगे, ठीक है। तो नागपुरी का, ठीक है, नागपुरी का मोहम्मद रफ़ी, नागपुरी का मोहम्मद रफ़ी किसे कहा गया है? मोहम्मद रफ़ी किसे कहा गया है? तो सुरेश चंद्र राय को, ठीक है। सुरेश चंद्र राय को जो है मोहम्मद रफ़ी कहा गया है, सुरेश चंद्र राय को, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लेंगे। नेक्स्ट, नागपुरी का विद्यापति, ठीक है, विद्यापति किसे कहा गया है? नागपुरी का विद्यापति किसे कहा गया है? तो घासी राम को कहा गया है। किसे? घासी राम को। चलिए इसी प्रकार से नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। कंचन का पूरा नाम क्या है? कंचन का पूरा नाम क्या है? ठीक है, तो कंचन का जो पूरा नाम है चुन्नी राम दुबे है, ठीक है। चुन्नी राम दुबे कंचन का पूरा नाम है। लिखते जाएंगे। नागपुरी का जो है अंतर्राष्ट्रीय कवि किसे कहते हैं? नागपुरी का अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है, ध्यान से देखते रहेंगे। अंतर्राष्ट्रीय कवि नागपुरी का किसे कहते हैं? अंतर्राष्ट्रीय कवि नागपुरी का, ठीक है, तो किसे कहते हैं? मुकुंद नायक को, ठीक है। इन्हें पद्मश्री अवार्ड कब मिला था? मुकुंद नायक को पद्मश्री अवार्ड कब दिया गया था? ठीक है, चलिए नेक्स्ट, नागपुरी का भीष्म पितामह, ठीक है, नागपुरी का भीष्म पितामह, पितामह किसे कहा जाता है? नागपुरी का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? तो योगेंद्र नाथ तिवारी को, पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी, योगेंद्र नाथ तिवारी, ठीक है, आप पूरा नाम लिखेंगे पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी। नेक्स्ट यहीं चलते हैं, जो है उपेंद्र पाल नहन का उपनाम क्या है? उपेंद्र पाल, उपेंद्र पाल नहन का उपनाम क्या है? तो इनका नाम उपनाम क्या है? नहन है। मुझे उम्मीद है आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जा रहे होंगे। महेश दास मुसदी को जो है, महेश दास मुसदी का, महेश दास मुसदी का उपनाम क्या है? ठीक है, तो मुसदी है। ठीक है, क्या नाम है? मुसदी है। यही चलते हैं आपका ये वीर और श्रृंगार रस के कवि के नाम से किसे जाना जाता है? वीर और श्रृंगार रस, ठीक है, वीर और श्रृंगार रस, ठीक है, वीर और श्रृंगार रस के नाम से, रस के नाम से कौन कवि को जाना जाता है? तो रण विजय नाथ शाहदेव, रण विजय नाथ शाहदेव, ठीक है, पूरा नाम लिखेंगे। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, नागपुरी भाषा कर पहिल शोधकर्ता किसे कहा गया है? तो पहिल शोधकर्ता, नागपुरी भाषा कर पहिल शोधकर्ता किसे कहा गया है? पहिल शोधकर्ता किसे कहा गया है? ठीक है, ध्यान से देखते रहेंगे। पहिल शोधकर्ता जो कहा गया है श्रवण कुमार गोस्वामी को कहा गया है। किसको? श्रवण कुमार, श्रवण कुमार गोस्वामी को कहा गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, नागपुरी का मीराबाई किसे कहते हैं? नागपुरी का मीराबाई किसे कहते हैं? नागपुरी का मीराबाई किसे कहा जाता है? तो मीराबाई किसे कहा जाता है भाई? मीराबाई किसे कहा जाता है? तो लक्ष्मीन कुंवर को कहा जाता है। लक्ष्मीन कुंवर को क्या कहा जाता है? आपका मीराबाई कहा जाता है। नेक्स्ट, नागपुरी का पहिल उपन्यासकार का उपाधि किसे दिया गया है या फिर किसे कहते हैं? पहिल उपन्यासकार, ठीक है, पहिल उपन्यास, उपन्यास, ठीक है, उपन्यास, उपन्यासकार, उपन्यासकार किसे कहा गया है? पहिल उपन्यासकार बाल मुकुंद को कहा गया है। ठीक है, बाल मुकुंद को कहा गया है। ठीक है, बरजू राम का पूरा नाम क्या है? बरजू राम का देखिए, बरजू राम का जो है, बरजू राम का पूरा नाम क्या है? तो बरजू राम पाठक। ठीक है, बरजू राम पाठक, बरजू राम, ठीक है, बरजू दास, इस प्रकार से बरजू राम पाठक, बहुत सारे इनके नाम हैं। ठीक है, लेकिन आप जनरली दो याद रखेंगे, जो फेमस सबसे ज़्यादा है आपका यही है, तो मैं यही बता रहा हूँ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नागपुरी का रसखान किसे कहा जाता है? नागपुरी का, नागपुरी का रसखान किसे कहा जाता है? ठीक है, नागपुरी का रसखान, रसखान, ठीक है, रसखान किसे कहा जाता है? तो नईम उद्दीन मिर्दाहा को, नईम उद्दीन, उद्दीन मिर्दाहा को। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, भारतेंदु किसे कहा जाता है? नागपुरी का भारतेंदु, ठीक ना, भारतेंदु किसे कहा गया है? भारतेंदु किसे कहा गया है? तो प्रफुल्ल कुमार राय को कहा गया है। प्रफुल्ल कुमार राय का जन्म कब हुआ था? प्रफुल्ल कुमार राय का जन्म कब हुआ था? यहाँ विवादित है, 1928 है और एक 1932 है, आप लोग दोनों याद रख लेंगे, ठीक ना। चलिए भारतेंदु, नागपुरी का भारतेंदु हरिश्चंद्र किसे कहते हैं? भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है ना, भारतेंदु हरिश्चंद्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र किसे कहते हैं? तो धनीराम बख्शी को कहते हैं, धनीराम बख्शी को कहते हैं। नेक्स्ट, फादर पीटर शांति नौरंगी जो है किन्हें कहा गया है? नागपुरी का, नागपुरी का फादर पीटर शांति नौरंगी किसे कहा गया है? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी को, फादर पीटर शांति नौरंगी, ठीक है, फादर पीटर शांति नौरंगी किसे कहा गया है? महावीर प्रसाद द्विवेदी को। तो दोस्तों ये जो हुआ आपका नागपुरी कवियों के कवि के उपनाम, कवि के उपनाम के बारे में आप लोगों ने आज पढ़ा। और ये आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करेंगे। और मैं बात बता दूं कि जल्द ही जो है आपका JSSC CGL, ठीक है, JSSC CGL का Jharkhand, Jharkhand हो गया। और हाँ, एक टेस्ट के बारे में मैं बता देता हूँ, जैसे कि टेस्ट जो है नागपुरी का टेस्ट, Jharkhand का टेस्ट, सारे टेस्ट अभी AD classes app पे चल रहे हैं, तो आप वहाँ ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। और ये Jharkhand हो गया, साइंस हो गया, साइंस का Jharkhand का तो कम्प्लीटली पढ़ा दिया गया है जेपीएससी लेवल का, ठीक है ना। साइंस का हो गया, ज्योग्राफी का हो गया, पॉलिटी का, ये जो है आपका जल्द ही सारे का शॉर्ट नोट्स आने वाला है, ठीक है, अभी तैयार हो रहे हैं सारे, पूरी साइंस का भी मिलेगा, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स पाने के लिए AD classes के साथ जुड़ें। केवल कोर्स आपको फ्री मिलेंगे, पीडीएफ के लिए आप AD classes app पे जा सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video. जय हिंद, जय भारत।